हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल Learning Need पर। और जैसा कि आपको पता है, डेली सुबह की 10 बजे की आपकी क्लास होती है supertet के लिए लैंग्वेज क्लास। अगर आप यूपी टेट, एच टेट किसी की भी प्रिपरेशन कर रहे हैं तो उसमें आपकी दो लैंग्वेज जो है वो कंपलसरी रहते हैं, तो वो भी इसमें इंक्लूडेड है। यानी यहाँ पे हम हिंदी, संस्कृत और English तीनों देखते हैं एक साथ। तो आपकी जो भी लैंग्वेजेस हो आप उसमें से पढ़ सकते हैं। और साथ ही साथ अगर आप supertet के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं तो एक चीज़ क्लियर कर दूं जो लोग फर्स्ट टाइम देने जा रहे हैं कि तीनों लैंग्वेज कंपलसरी रहेगी, आपको तीनों अटैम्प्ट करना है और इसीलिए हम ये प्रैक्टिस कर रहे हैं। और अब जैसा कि आपको पता है CTET पोस्टपोन हो चुका है तो supertet की रेगुलर क्लासेस लगेगी। एक दो दिन का मुझे अभी टाइम लगेगा थोड़ा सा नोट्स वगैरह प्रिपेयर करने में, उसके बाद क्लासेस रेगुलर डिवाइड होकर जो भी टाइमिंग होगी आपको बताया जाएगा एंड अच्छे से चलेंगी। खैर चलिए स्टार्ट करेंगे सेशन। ओके, जितने भी लोग जुड़ चुके हैं गुड मॉर्निंग। चलिए देखते हैं। तो आज का जो पहला प्रश्न है, कबूतर को संस्कृत में क्या कहते हैं? आसान प्रश्न। कपोतः, कपोती, खंजना या चटका। और आंसर यहाँ पे जो सही होता है वो होता है आपका ऑप्शन नंबर एक, कपोतः कहते हैं। महेश्वरः शब्द का संधि विच्छेद क्या होगा? महाधन ईश्वरा, महाधन ईश्वरः, महाधन ईश्वर या मठः धन ईश्वरः। सही उत्तर होता है इस प्रश्न के लिए महाधन ईश्वर। हालांकि देखिए यहाँ पे और ये दोनों सेम ही है, बस यहाँ पे विसर्ग का अंतर है क्योंकि यहाँ पे लगा हुआ है इसलिए हमको यही ऑप्शन चूज करना है। साधु साधु प्रयोगे च, ये सूत्र कौन सी विभक्ति का है? चलिए देख लेते हैं। तो यहाँ पे ये सप्तमी विभक्ति का हो जाता है। आपका अगला प्रश्न है लोमशाह, इसका हिंदी रूप क्या होगा? लोमड़ी, लोभवान, गोंद या लालची। एक आपका सिलेबस में एक प्रश्न रहता है इस चीज़ से, है ना, पशुओं के, पक्षियों के, फल फूल, मतलब जितनी चीज़ें हो सकती हैं सबके आपके आसपास जो भी वस्तुएं अवेलेबल हैं उन सभी के संस्कृत नाम, और मैंने ये सबके लिए वीडियो बना रखा है। फल फूल सब्जी मसाले रंग, मतलब कुछ भी छूटा नहीं है, तो आप संस्कृत वाली प्लेलिस्ट में देखिएगा। चलिए देख लेंगे। उत्तर सही होता है आपका ऑप्शन नंबर ए, लोमड़ी। महाकवि शब्द में कौन समास प्रयुक्त हुआ है? द्वंद्व, कर्मधारय, तत्पुरुष, द्विगु। और उत्तर सही होता है यहाँ पे आपका कर्मधारय, महाकवि, महान कवि, ठीक है, विशेषता बताई जा रही है। सो अपि पदे कह संधि, इस पद में कौन सी संधि है? स्वर संधि है, दीर्घ है, विसर्ग है या व्यंजन है?
तो बिल्कुल यहाँ पे एक्चुअली पूर्व रूप स्वर संधि का प्रयोग हुआ है, तो ऑप्शन नंबर ए सही हो जाता है, स्वर संधि है, ठीक है। यण संधि विधायक सूत्र है कौन सा, यानी कि यण संधि का सूत्र कौन सा है? इंद्रे च परः सन्निकर्ष अकः सवर्णे दीर्घ इको यणचि। ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही है, इको यणचि, देखिए ये लिखा है यण, यण संधि, ठीक है। बालक का तृतीया विभक्ति का द्विवचन रूप क्या होगा? रामयोः, रामाभ्याम, रामौ, रामाणाम। बालक राम किसी का भी याद है तो वो एक जैसा ही चलेगा। ऑप्शन नंबर यहाँ पे बी सही होता है, रामाभ्याम। मनांशी, ये शब्द जो बनता है, शब्द रूप है, वो एक्चुअली कौन सी विभक्ति और वचन का है आपको बताना है। मैं बता दूं कि ये मन, मन या फिर मनस, यहाँ पे स्पेस नहीं है, मनस यहाँ पे स के नीचे हलंत ऐसे लगेगा, इसका जो है शब्द रूप चलता है तो मनांसी बनता है कहीं पर। प्रथमा बहुवचन, द्वितीया बहुवचन, दोनों या फिर तृतीया बहुवचन। बिल्कुल, तो जितने भी लोगों ने इसका आंसर गेस किया है ऑप्शन नंबर सी सही है, क्योंकि प्रथमा के बहुवचन, द्वितीया के बहुवचन दोनों में ही मन, मनस का जो है मनांशी रूप बनता है। प्रतारकः, इसका पर्याय क्या है? प्रस्तरः, चौरः, ठग, डाकू। अर्थ बताना है इन शॉर्ट, तो ऑप्शन नंबर सी ही सही होगा, ठग हो जाता है यहाँ पे। अगला प्रश्न देख लेंगे हम, थोड़ा हिंदी से हमारा। लौकिक जगत की माया में सभी फंसे हुए हैं। यहाँ पे लौकिक का आपको यानी कि बोल रहा है रेखांकित शब्द जो कि लौकिक है, इसका सटीक विलोम बताना है। अलौकिक, कुटिल, सांसारिक, दुनियावी। ऑप्शन नंबर यही सही होगा, लौकिक, अलौकिक। किस शब्द में उपसर्ग तथा प्रत्यय दोनों का प्रयोग हुआ है? यानी कि उस शब्द में उपसर्ग भी लगा है और प्रत्यय भी लगा है। व्यंजित, व्यथित, समित, गर्हित। ये अच्छा प्रश्न है। तो यहाँ पे सही उत्तर होगा आपका ऑप्शन नंबर बी, व्यथित। ये सही आंसर हो जाता है। निम्नलिखित में कौन विराम चिन्ह का प्रकार नहीं है? मतलब जैसे विराम चिन्ह एक चैप्टर है आपका हिंदी व्याकरण में, तो उसमें कई सारे चिन्ह होते हैं, सब चिन्हों का एक नाम होता है। इनमें से कौन सा है जो किसी विराम चिन्ह का नाम नहीं है? निर्देशक, लाघव, उपदेशक, विवरण।
तो उपदेशक ऐसा कोई विराम चिन्ह नहीं है, ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे सही होता है। मन गढ़ंत इस शब्द का सामासिक विग्रह क्या होगा? मन के लिए गढ़ा, मन से गढ़ा, मन पर गढ़ा या मन का गढ़ा। सही सामासिक विच्छेद या विग्रह व्हाटएवर। तो यहाँ पे सही उत्तर होता है मन से गढ़ा, यानी कि हम लोग अपने मन से कुछ भी बात बना लेते हैं या बोल देते हैं या कुछ भी है, वसी को कहेंगे मन गढ़ंत। निम्नलिखित में शुद्ध वाक्य कौन सा है? भारत कभी ब्रिटेन के अधीन था, निरपराधी व्यक्ति को दंड नहीं मिलना चाहिए, बादशाह ने मुक्त हस्त दान किया, उसे पैतृक संपत्ति में हिस्सा नहीं मिला। एक शुद्ध वाक्य बताना है, मतलब कि बाकी के तीन जो है वो गलत हैं, अशुद्ध हैं। चलिए ठीक है, तो यहाँ पे जो सही होगा आपका ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, उसे पैतृक संपत्ति में हिस्सा नहीं मिला, ये बिल्कुल ही सही हो जाता है। बाकी तो आपको जैसे निरपराधी होता है, आधीन नहीं अधीन होता है, ठीक है, मुक्त हस्त दान नहीं किया जाता। चलिए तो फिर इस तरह से तीन जो है आपके रॉन्ग थे और एक आपका बिल्कुल सही होता है। एक बार प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। किस वाक्य में क्रिया की संभावनार्थ वृत्ति का प्रयोग हुआ है? पॉसिबिलिटी दर्शाई गई है क्रिया की, है ना। लगता है इस बार अच्छी बरसात होगी, अध्ययन करने वाला छात्र अच्छे अंक प्राप्त करता है, बालक घर जा चुका है, सॉरी जा चुका था, दो और दो मिलकर चार होते हैं। तो बिल्कुल यहाँ पे आपका जो सही उत्तर होगा वो हो जाता है ऑप्शन नंबर ए, लगता है, मतलब कि होगी कि नहीं पता, लेकिन संभावना है, ऐसा लग रहा है कि शायद बारिश इस बार अच्छी हो। बाकी जब सब चीज़ों में ना संभावना नहीं दर्शाई गई, एग्जैक्ट बताया गया है कि ऐसा ऐसा होता है, ऐसा ऐसा हो गया है, that's it. Prithviraj Raso महाकाव्य के रचयिता हैं कौन? हेमचंद्र, चंदवरदाई, परमाल या फिर अमीर खुसरो। फेमस है काफ़ी। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पे बी सही होगा, चंदवरदाई। मधुशाला के रचयिता कौन है? माखनलाल चतुर्वेदी, हरिवंश राय बच्चन, बालकृष्ण शर्मा नवीन या राम नरेश त्रिपाठी। सही उत्तर होगा आपका ऑप्शन नंबर बी, हरिवंश राय बच्चन। बहुत बहुत प्रसिद्ध ये मधुशाला उनकी जो है रचना रही है। निम्नलिखित में कौन देशज शब्द है? जूता, कीमत, हैजा, देहात।
उत्तर सही होगा यहाँ पे आपका ऑप्शन नंबर ए जूता। जालक, इसका तद्भव क्या बनेगा? झरोखा, चालक, झलक या नालक? मतलब जालक एक तत्सम शब्द है, इसका तद्भव रूप बताना है आपको। तो यहाँ पे झरोखा जो है वो इसका तद्भव रूप हो जाता है। चलिए आ जाते हैं English पर। तो English के जो क्वेश्चन है, स्टार्टिंग के टू क्वेश्चन में ही आपको क्या करना है, एरर फाइंड करना है, मतलब कि कोई ग्रामेटिकल मिस्टेक होगी ग्रामर के हिसाब से तो उसे आपको ढूंढ के पता लगा के ए बी सी डी जो भी है ये मार्क किया हुआ है, डिसाइड करना है कि कौन से पार्ट में गलती है। Padmini had not rarely missed a dance performance और festival since she was eight years old. यहाँ पे कौन से हिस्से में आपको लगता है कि कुछ त्रुटि है ग्रामर के हिसाब से? बताना ये चाह रहा है, चलिए मैं हिंट करती हूँ हिंदी में, ये बताना ये चाह रहा है कि जब पद्मिनी आठ साल की थी तब से शायद ही, है ना, विरले ही शायद ही उसने कभी कोई डांस परफॉर्मेंस या कोई फेस्टिवल मिस किया हो, छोड़ा हो, मतलब उससे बच पाया हो, ऐसा ये कहना का चांस है, मतलब भाव है। ओके, तो यहाँ पे जो गलत है वो है एक्चुअली आपका ऑप्शन नंबर ए, ये वाला सेंटेंस रॉन्ग है। सेंटेंस रॉन्ग नहीं है एक्चुअली, इसमें सिर्फ रियरली जो लिखा है वो रियरली नहीं, वो होता है रेयरली। रेयरली मतलब कि नॉट वेरी ऑफन, विरले ही, शायद ही कभी ऐसा हुआ। ये एक एडवर्ब है, तो स्पेलिंग में मिस्टेक थी, बाकी सारी चीज़ें सही थी। यही छोटी छोटी चीज़ें आपको पकड़नी पड़ेंगी। My aunt was first to get a degree, मतलब ये मेरी जो आंटी हैं, मेरी जो चाची हैं, वो ये डिग्री प्राप्त करने वाली प्रथम, अब चाहे परिवार में प्रथम रही हूँ चाहे जहाँ प्रथम रही हूँ, फिलहाल प्रथम होने की बात हुई जा रही है। ओके, तो यहाँ पे जो सही आंसर होता है वो होता है आपका ऑप्शन नंबर बी। क्यों? क्योंकि आप लोगों ने जब कभी भी इस टाइप के सेंटेंसेस सुने होंगे तो वहाँ पे आप ऑर्डिनल नंबर के पहले, ऑर्डिनल नंबर मतलब क्या होता है, फर्स्ट, सेकंड, थर्ड, फोर्थ, इसे ऑर्डिनल नंबर कहते हैं। इसके पहले आपने द का यूज़ ज़रूर देखा होगा, ठीक है। तो ये होना चाहिए था my aunt was the first to get a degree. Okay, next देखते हैं। ठीक है, तो अभी नेक्स्ट के जो थ्री क्वेश्चन हैं आपको उसमें बताना है समानार्थी शब्द यानी कि सिनोनिम्स। पीरियोडिक, इसका ये एक एडजेक्टिव है और इसका जो अर्थ होता है वो होता है आवर्ती। पीरियोडिक टेबल साइंस में भी आप लोगों ने पढ़ी होगी ऑब्वियसली। तो आवर्ती, आवधिक जिसको कहते हैं, इसका आपको समानार्थी शब्द बताना है। तो चलिए देख लेते हैं क्या इसका करेक्ट आंसर होता है। ऑप्शन नंबर डी रेगुलर, जो एक आवर्तिक हो या रेगुलर रहे, happening fairly often and regularly, इसको ये हम कह सकते हैं इन English एक्चुअली। ग्रोजम, ओके यहाँ पे देख लीजिए, ग्रोजम अर्थ होता है इसका विभत्स, मतलब कि जैसे घिनाए, घिनौना, ऐसा कुछ कहेंगे, ठीक है। गेस करिए फटाफट से। चलिए देख लेते हैं फिर क्या होता है correct answer. B option guess किया है तो सही है। हेडियस, इसका भी अर्थ वही होता है, विभत्स ही होता है। अप्रेज, ओके, अर्थ होता है इसका शाब्दिक अर्थ की अगर बात करें, देखिए ऊपर के जो हम लोगों ने दो देखे वो एडजेक्टिव थे, लेकिन ये जो है ये एक्चुअली एक वर्ब है यानी क्रिया है। इसका अर्थ होता है किसी को अवगत कराना, मतलब किसी को सूचित करना किसी चीज़ के लिए। I think अब आंसर मिल चुका होगा। तो मतलब किसी को क्या करना, इन्फॉर्म करना, ऑप्शन नंबर बी। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है यहाँ पे आपको क्या करना है, हाईलाइट देख रहे हैं इतना जो है, इसका अर्थ क्या होता है वो बताना है। My parents want me to study science but I will stick to my guns and graduate in economics. मेरे अभिभावक चाहते थे कि मैं जो है साइंस पढ़ूं, लेकिन मैं कुल मिला के अपनी जिद पे अड़ा रहा। मैंने जो मैंने मैं जो करना चाहता था उस पर टिका रहा और मैंने इकोनॉमिक्स से ग्रेजुएशन किया। Prefer to disobey them, hold on to my decision, refuse to listen to them और show them that they are wrong. इसका क्या अर्थ है, स्टिक टू माई गन्स का क्या सेंस है? तो बी सही होगा, hold on to my decision, यानी अपने, जैसे मैंने हिंदी में पहले एक्सप्लेन कर दिया आपको कि मैं अपने जो डिसीजन पे अड़ा रहा, टिका रहा, ये आपका ऑप्शन नंबर बी सही होता है। समवन हैविंग मैनी स्किल्स, कुछ लोग होते हैं जिनमें बहुत सारे कौशल होते हैं, बहुत सारे गुण होते हैं, उन्हें हम क्या कहते हैं? वर्सटाइल। ऑब्वियसली उन्हें हम क्या कहते हैं, वर्सटाइल कहते हैं। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे बिल्कुल सही उत्तर हो जाता है। अगला देख लेते हैं, ठीक है। नेक्स्ट थ्री क्वेश्चंस में आपको क्या करना है, नेक्स्ट थ्री क्वेश्चंस करने के पहले प्लीज़ आप चैनल पे न्यू है तो सब्सक्राइब कर देना है आपको, और ये क्वेश्चंस देख लेंगे। आपको बताना है एंटोनीम्स, अपोजिट वर्ड, या फिर ऐसे वर्ड्स जो अपोजिट हो, मीनिंग में अपोज कर रहे हों। मतलब इस तरह से दो तीन वर्ड्स लिख के क्वेश्चंस आते हैं, कभी कहीं पे एंटोनीम फाइंड करने के लिए आता है, कहीं पे अपोजिट फाइंड करके आना आता है, इस तरह से। पहला क्वेश्चन देख लीजिए, पर्नीशियस।
शाब्दिक अर्थ इसका होता है हानिकारक, हानिकारक या घातक जो रहे है, ये क्या एडजेक्टिव है। उल्टा क्या होगा, मतलब जो हमें हानि पहुंचा रहा है उसका उल्टा क्या होगा, जो हमें लाभ पहुंचाए, है ना। तो मतलब आपका ऑप्शन नंबर डी सही जाता है, बेनिफिशियल। बेनिफिशियल भी एडजेक्टिव है यानी लाभदायक। ओके, ऑपुलेंस, ठीक है, यहाँ पे मैं बता दूँ ऑपुलेंस जो है वो एक नाउन वर्ड है यानी कि संज्ञा शब्द है। अर्थ होता है इसका धन संपत्ति, वेल्थ मतलब पैसे होना काफ़ी ज़्यादा। वो अपोजिट बताना है, लग्जरी, ट्रांसपेरेंसी, वेल्थ या पॉवर्टी। तो जाहिर सी बात है कि खूब सारे धन धन होने और एक, एक उसका उल्टा होगा गरीबी होना, है ना। तो पॉवर्टी यानी निर्धनता जो है वो इसका अपोजिट हो जाता है। नैक के साइलेंट है, नैक यहाँ पे ये भी एक नाउन है, अर्थ होता है इसका कौशल, दक्षता, मतलब कि टैलेंट, है ना। अपोजिट बताना है आपको, टैलेंट, डलनेस, डेक्सटेरिटी और बैलेंस। तो यहाँ पे बिल्कुल आपका ऑप्शन नंबर बी जाएगा, डलनेस, ये करेक्ट आंसर होगा। डलनेस का मतलब होता है मंदता या मतिमंदता, स्टूपिडिटी कह सकते हैं हम इसको, ठीक है। तो यहाँ पे correct answer option number B हुआ है। सेशन छोटा सा था पर मुझे उम्मीद है कि आपको पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो प्लीज़ लाइक करिए, शेयर करिए। अगर आप चैनल भी न्यू हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। So thanks for watching, keep studying and bye bye.